लेटेश्ट ख़वरों के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें गजब समाचार हिंदी यूट्यूब चैनल और दवाएं बैल आइकन नमस्कार आप देखरें गजब समाचार नोईडा के सेक्टर 16 में इस्थित मारवा स्टूडियो में तीन दिवसी ग्लोबल लिटररी फेस्टिवल का शानदार समापन हुआ तीसरा दिन साहित और समाच के बीच संबंधों पर विशेश रूप से चर्चा हुई साथी साहित के महत्व को भी दर्शाया गया मारवा स्टूडियो के संस्थापक एवं ICM-EI के प्रिजिडेंट संदीप मारवा ने कहा कि साहित समाच को इथारत रूप में दर्शाने का सबसे अच्छा और सरल माध्यम है साहित के दवरा हम किसी भी देश की सभीता, संस्कृती, आर्थिक, सामाजिक, रायनितिक, सभी प्रकार की दशाओं को जान सकते हैं साहित में वह शक्ती है जो समाज में क्रामती कारी परिवरतन ला सकती है दुनिया में कई ऐसे साहित्तिकार हुए हैं जिन्होंने देश में ही नहीं बलकि पूरे दुनिया में क्रामती फैलाई हैं और साहित्त की ताकत का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं हमें साहित्त के महत्व को समझना चाहिए और साहित्त के परती रूची भी जगानी चाहिए Global Literary Festival में देश विदेश के महमानों ने अपनी गरीमा में उपसिती दर्ज कराई और साहित्त के बर्तवान महत्व को जाना इस कारिक्रम में आइस यमाई के प्रेजिडेंट संदीप मारबा, उजबेकिस्तान के एमबेश्डर फरहाद अरजियेव, परसिद डायलोग राइटर आनंद एस वर्धन, परसिद फिल्म लेखक गंगा परसाद विमल, कुमकुम चंधा, कारिक्रम डिरेक्टर सुसिल भारत सहित कई लोगों ने अपनी गरीमा में उपस्थती दर्जी कराएगी। लाग् लाग्र हिस्ताएग ilे उन्म लाग्र मेरीमा मेंगा 2 परस्ताए दे परस्ताएग सहित कारई लग लाग्न लेक्रल्च कारेTE कई लीज़ देखकें, लोगश्य ।ॉक Damn ल35-EN उन्म और और नहां सो कि अ अग्वारी प्रावाब लावे सुवारदा फ्रेखकास दिर्ट्ट्रेश और नहां सो यहां से इवर के अपया है आप यहां हरा नहां से दियुद्ट और प्लावार्ब से लोपडरादानी और लिए हैं आफ्रीका तो देसे लोग रिलेशन्शिप बित्विन इंडिया और अफ्रीकन इंडिया को जोड़ते हैं और कही तरह कि विचारदाराओं को प्रोचाहित करते हैं तो इसलिए ये जितने फेस्टिबल्स होते हैं यहां संदी मारवाजी के नेत्रतों में अच्छा होता है लोगों को जैसे मैना जोड़ता है और कई देश को लोग यहां आते हैं सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है अब देखिए जो ख्वाब देखे गए थे वो जब ख्वाब पूरे होते हैं तो फिर से एक बार जोश आ जाता है और बड़ा अच्छा और नया सोचने का हमारे यहां से तीन दिन में तकरीबन बावन इवेंट जो हैं वो कम्पलीट होते नजर आ रहे हैं करीब एक सो पच्छिस से भी ज्यादा स्पीकर जो देश भर से यहां पहुँचे हैं उनकी मधुरवाणियां सुनकर मुझे भी बहुत ग्यान प्राप्त हुआ है और चववन मुलकों ने भाग लिया है और करीब दस से भी ज़्यादा अमबैसेडर विभिन देशों के यहां पर पहुँचे हैं मुझे खुशी है कि इस पूरे फेस्टिवल ने तकरीबन तीस से भी ज़्यादा किताबों की लाँचिंग हुई है और आज हमने सर्वपल्लाई डॉक्टर रादा किशन को याद करते हुए क्योंकि उनका डारेक्ट संपर्क एजुकेशन के साथ रहा है वो खुद टीचर थे देश के उपराश्पती थे देश के राश्पती हुए और सबसे बड़ी बात तो यह कि वो देश के पहले चीफ इस फेस्टिवल की काउंट करेंगे जो अपने आप में अब मैं समझता हूं कि यह एक बहुत बड़ा और सक्सेस्फॉल लिटरी फेस्टिवल हुआ है सबसे पहले तो लोगों को अपने बच्चों को इसलिए मैंने याद दिलाया कि पास्पोर्ट बना लीजे क्योंकि एक ऐसा एक मात्र संस्तान है जहां पर पता नहीं कब अचानक हमारे स्टूडेंट्स को मौका मिल जाए विदेश जाने का अभी दो स्टूडेंट हमारे जो है वो इटली जा रहे हैं स्टिफैनो रिची जो दुनिया का सबसे महत्पून और नामी गरामी ड्रेस डिजाइनर है उसके यहां पर दो बच्चों को मौका मिला है तीन महीने की इंटर्शिप करने का अभी दस बच्चे हमारे लंडन जा रहे हैं वहां पर एक बहुत बड़ा अंतरास्टिय इवेंट हो रहा है उसमें हमारे फैशन के बच्चे वहां जा रहे हैं अभी दस दस बच्चे ग्रीस जा रहे हैं और एथेंस के अंदर एक बहुत जबरदस मिसिस इंडिया का आयोजन होने जा रहा है च्छेमी दफ़ा उसमें हमारे स्टूरेंट्स को मौका मिला है मैं खुद पिछले हफते मलेशिया से वापस आया हूँ और मेरे पास फिर से एक नई योजना तयार हो कुछ फैशन के और कुछ जर्नलिजम के स्टूरेंट्स को नियोता आया है हमारे इंस्टूशन से जिने मैं भेजना चाहता हूँ तो जाएगा वही जिसके पास पासपोर्ट है ड्राइविंग लैसेंस काम नहीं आएगा